हेलो बच्चों, आज हम गणित में पाठ सात जग और मग का अगला भाग पढ़ेंगे। तो अगले भाग में जो है ये कहानी है, पहले हम कहानी पढ़ेंगे फिर उसके विषय में लिखेंगे। इसमें कहानी में है प्यासा कौवा। तो प्यासा कौवे में क्या है, चलो कहानी पहले पढ़ते हैं। इसमें लिखा है, चरपी कौवा बहुत प्यासा था। उसने सब ओर देखा पर उसे कहीं पानी नहीं दिखा। अचानक उसे एक मटका दिखाई दिया। जब उसने पानी पीने की कोशिश की तो पाया कि मटके में बहुत कम पानी था। उसने उसने पास में ही कंकड़ देखे। आप देखो यहाँ पे मटका बन, यहाँ पे देखो मटका देखा उसने, यहाँ पे मटके में देखा तो आधा पानी था, कम पानी था, और यहाँ पर देख ये कंकड़ बने हुए हैं, तो फिर उसने कंकड़ देखे। फिर वो सोचता है मुझे एक तरीका सूझा। वो खुद सोचता है कि मुझे एक तरीका सूझा। अब उसने क्या तरीका लड़ाया देखते हैं। उसने एक एक करके मटके में कंकड़ डाले, पानी ऊपर आ गया। चरपी कौवे ने पानी पिया और उड़ गया। अब सोचो पानी ऊपर कैसे आया होगा, क्योंकि उसने कंकड़ डाले तो कंकड़ जो है वो वज़नदार होते हैं और वो नीचे बैठ गए, तो पत्थरों ने जो जगह ली तो अपनी जगह लेने के लिए पत्थरों ने पानी को ऊपर धकेला, तो पानी धीरे धीरे ऊपर आया और कौवे ने पानी पिया और उड़ गया। चलो आगे पढ़ते हैं। क्या तुम चरपी की तरह बनना चाहते हो? तो चलो भाई चर, चरपी की तरह देखते हैं चरपी ने कैसे दिमाग लड़ाया, उसी प्रकार हम भी प्रयोग करते हैं। क्या तुम जानना चाहते हो कि मटके का पानी ऊपर कैसे आया? एक ही आकार के दो ग्लास लो। अब मटके का पानी ऊपर कैसे आया, अब आप भी जो है प्रयोग करके देख सकते हैं। तो घर में जो है एक ही आकार के आप दो ग्लास लो, दोनों ग्लासों को पानी से आधा आधा भर लो। अंदाज़ा लगाओ कि पहले गिलास के पानी को गिलास के ऊपर तक लाने के लिए तुम्हें इमली के कितने बीजों की ज़रूरत पड़ी। अब घर में तो हमारे इमली के बीज होते ही हैं, तो आप लोग क्या करो कि दो ग्लास लो, दोनों में आधा आधा पानी भरो, एक गिलास में जो है इमली के बीज डालो। अब इसे करो, देखो इस ये है गिलास के ऊपर तक पानी के लिए तुम्हें इमली के कितने बीजों की ज़रूरत पड़ेगी। अब आप डालेंगे तभी आपको पता चलेगा। तो मैंने अंदाज़ा लगाया करीबन 10 से 12 बीज आप डालेंगे तो पानी आराम से ऊपर तक आ जाएगा।
अब आगे पढ़ते हैं, आगे हैं, कितने बीजों का इस्तेमाल हुआ है, गिनो और लिखो। तो यहाँ पे लिखेंगे दस या बारह। अब उतने ही कंचे दूसरे ग्लास में डालो, क्योंकि जो हमने ऊपर दो ग्लास लिए थे उसमें हमने एक में इमली के बीज डाले, तो हमने इमली के करीबन बारह बीज डाले तो पानी ऊपर आया। अब दूसरे वाले ग्लास में आपने क्या करने हैं, कंचे लेने हैं, जो कांच की गोलियाँ होती हैं वो हमने लेने हैं और दूसरे ग्लास में डालने हैं। तो क्या हुआ होगा, क्या हुआ कि उसमें भी पानी ऊपर आ गया। इस काम को दोबारा करो। अच्छा, पहले हमने जो है उस इमली के बीज डाले, हमने इमली के करीबन बारह बीज डाले। कितने बीज डाले? बारह डाले। मान लो हमने बारह बीज, तो बारह बीज डालने से पानी जो है एक गिलास में आराम से ऊपर आ गया। उसके बाद हम जो है कंचे डालेंगे दूसरे गिलास में, तो क्या हुआ, कंचे जो है हमको कम डालने पड़े। कंचे हमको कितने डालने पड़े? करीबन दस, क्योंकि कंचों की जो साइज़ होती है वो थोड़ा बड़ी होती है और वो वज़न ज़्यादा होते तो वो जगह ज़्यादा घेरती है और पानी जल्दी ऊपर आता है, तो ये आराम से जल्दी भर गया होगा। फिर तीसरा है कि इस काम को दोबारा करो। अब ग्लास में बड़े पत्थर डालो। अब क्या हुआ और क्यों हुआ, इसके बारे में कक्षा में बात करो। तो हमने अब बड़े पत्थर डाले। अब बड़े पत्थर डालने से क्या, पत्थरों ने अपनी जगह ली क्योंकि वो बड़े हैं, तो बड़े पत्थर डालने से पानी और भी ऊपर आ करके गिरने लगेगा, क्योंकि वो अपनी जगह जल्दी लेगा, क्योंकि वो बड़े पत्थर है इसीलिए। चलो अभी आगे बढ़ते हैं। पानी कितना चाहिए, इसमें जो है पता करो तुम्हारे घर में नीचे दिए गए हर एक काम में कितने मग या कितनी बाल्टी पानी लगता है। अब आपको अंदाज़ा लगाना है, या आपको थोड़ा अंदाज़ा तो होगा ही कि आपको देखो ये चित्र दिया गया कि नहाने, तो नहाने में आपको करीबन कितनी बाल्टी पानी लगेगा। अगर बाल्टी बड़ी है, पंद्रह जितने लीटर की है, तो हमको यहाँ पर कितना लगेगा, एक बाल्टी पानी लगेगा। कितना? एक बाल्टी। अगर पंद्रह लीटर की बाल्टी है तो एक बाल्टी में हमारा काम हो जाता है। दूसरा चित्र है ये कपड़े धोना, तो कपड़े धोने के लिए करीबन करीबन हमको चार बाल्टी पानी चाहिए। कितना चाहिए? चार बाल्टी पानी। ये मैं अपना अंदाज़ा लगा रही हूँ, आप भी जो है अपने घर में मम्मी को देख के कर सकते हो कि मम्मी कितना पानी यूज़ करती है। फिर तीसरा है कि मम्मी बर्तन धोने के लिए जो है कितना पानी यूज़ करती, तो बर्तन धोने के लिए करीबन हमको दो बाल्टी पानी की ज़रूरत पड़ती है। इसमें लिखेंगे दो बाल्टी। अब जो है यहाँ पर पीने का चित्र दिया गया है, तो पानी पीने के लिए पूरे परिवार को पीने के लिए कम से कम हमको एक दिन में एक बाल्टी तो चाहिए होता है। तो यहाँ पे लिखेंगे एक बाल्टी पानी पीने के लिए।
वो भी सुबह से और दिन तक, क्योंकि इतने परिवार में ज़्यादा सदस्य होंगे तो ज़्यादा खपत आएगी, इसीलिए। अब है अंदाज़ा लगाओ और पता करो। इसमें है एक बाल्टी कितने मग पानी से भर जाती है। अगर आप लोगों का मग बड़ा है, बड़ा मतलब एक लीटर वाला अगर मग है तो जो पंद्रह लीटर वाली जो बाल्टी होगी वो आराम से पंद्रह मग पानी से एक बाल्टी भर जाएगी। ये मेरा अंदाज़ा है, आप लोग जो है घर में प्रयोग कर सकते हैं कि एक बाल्टी कितने मग पानी से भर जाती है, पंद्रह मग। पंद्रह मग से आराम भर, आराम से भर जाएगी, क्योंकि अगर मग जो है बड़ा होगा। फिर ख में है, तुम नहाने के लिए कितने बाल्टी पानी का इस्तेमाल करते हो? तो हम कितनी बाल्टी पानी का इस्तेमाल करेंगे? एक बाल्टी। अगर बाल्टी बड़ी है तो एक बाल्टी पानी का इस्तेमाल हम करते हैं नहाने के लिए। चलो आगे है, तुम नहाने के लिए कितने मग पानी का इस्तेमाल करते हो? अब हमने यहाँ ऊपर पढ़ा कि एक बाल्टी में कितने मग पानी आता तो पंद्रह, और नहाने के लिए हमको कितनी बाल्टी पानी चाहिए? तो एक बाल्टी। तो तुम नहाने के लिए कितने मग पानी का इस्तेमाल करते हो? तो ऑब्वियसली हम लोग लगाएंगे यहाँ पर पंद्रह मग। कितने मग? पंद्रह मग, क्योंकि एक बाल्टी तो हमको चाहिए, इसीलिए पंद्रह मग हम पा, पानी का इस्तेमाल करेंगे। चलो अभी नीचे ये चित्र दिए गए हैं, उसमें लिखा है एक गुब्बारा भरने में कितने पानी का, पानी की ज़रूरत होती है। तो एक गुब्बारे में करीबन करीबन एक से डेढ़ गिलास, अगर बड़ा गिलास होगा तो एक गिलास पानी, एक गिलास पानी अगर बड़ा है तो आराम से, वो तो गुब्बारे के ऊपर है कि गुब्बारा छोटा है तो उसमें कम चाहिए, बड़ा है तो उसमें ज़्यादा चाहिए। फिर है पिचकारी भरने में कितने पानी की ज़रूरत होती है। वो पिचकारी के ऊपर, अगर आपकी पिचकारी छोटी है तो आपका आधा ग्लास में पानी च, काम चल जाएगा, अगर बड़ी है आपकी तो उसके लिए भी जो है एक गिलास बड़ा गिलास पानी चलेगा। फिर है एक बार में मैं नौ बाल्टी पानी पी सकता हूँ। एक बारी में मेरे जैसे दो ऊँट कितनी बाल्टी पानी पी सकते हैं? अब लगा लो ये एक ऊँट है, एक बार में वो कितनी नौ बाल्टी पानी पी सकता है, तो वही एक बारी में मेरे जैसे दो ऊँट कितनी बाल्टी पानी पिएंगे। तो अगर एक ऊँट नौ बाल्टी पानी पीता है तो दो ऊँट कितनी पानी पिएंगे? अट्ठारह, अट्ठारह बाल्टी, क्योंकि नौ बाल्टी एक ऊँट पिएगा और नौ बाल्टी, नौ बाल्टी दूसरा ऊँट पिएगा, तो कुल हुए अट्ठारह। चलो बच्चों, आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। आप लोग भी इसी प्रकार ज़रा प्रयोग करके देखिए। धन्यवाद।